अजी फ्यार करया था, बार बार साधी के वादे दे रहा था साधी करने से साप इंकार कर गिया और घर सा भाग का इसके विज़े साथ साथी शामली थानाभवन खोतवाली में एक प्रेमी जोड़े की शाधी हुई दोनों ने एक दूसरे को वर्माला पहनाई, एक दूसरे के साथ जीवन भर रहने का वादा किया दोनों का कई साल से प्रेम पर संग चल रहा था, यूंगती ने यूवक पर शारिरिक उत्पीडन का आरोप लगाया था पुलिस ने दोनों पक्षो को कोतवाली में बुलाया और उसके बाद दोनों की शाधी करवा दी दरसल मामला थाना भवन इलाके के गाउन लथीफगड का है लथीफगड निवासी जोदी ने थाने पर प्रातना पत्र देकर शाधी का बादा कर पुलिस ने दोनों पक्षो को सुनवाई के दिये ठाने बुलाया था थाने पहुची जोदी के परीजन एवं सन्जु की परीजनों में बातचीत हुई तो दोनों ने आपसी समझोते के तहत पुलिस कार्यवाई से इंकार कर दिया थाने के बहार निकलतेगी जोदी और संजु ने एक दूसरे को वर्माला डाल कर पती पतनी के रूप में सुविकार कर दिया अब यह पूरा मामलाक्षेत्र में सुर्खिया बटोर रहा है अब जब आजब प्यार कर रहा है था बार बार साधी के वादे दे रहा है आज आपकी साधी हो गई यह निए उप वाली हो और गरेने वाला है धार जो लॉक देगा है क्या किसी दपाव में थो साधी नहीं हुई जी नहीं हुए नहीं कि दिन चलब हगा पकी संबन्द चल रहे थे जोती का कहना है कि कई साल पहले उसकी बड़ी बेहन के देवर से उसका प्रेप परसक हो गया था गोरव ने उससे शादी करने का वादा किया था लेकिन जब जोती ने गोरव से शादी करने को कहा तो गोरव अपने घर से बिना बताए लापता हो गया था जोती ने पुलिस से कार्यवाई की मांगी थी